खुबसूरत वादियां फिल्मी स्टाइल में अगर आप बोलोगे तो यह जो वादिया इसका फिलिंग लेने के लिए लोग बहुत ही दूर-दूर से आप है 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 अगर बाइब आप अब आप अब आपको यहां का सीन दिखाता हूं अभी तक मौसम ख्लेर ने हुआ है पूरा बादल है और यहां पर घर है तो हम लोग यहां पर भी आगए है परोटे खाने और वह पीछे गाड़ी पार्क है जाए के बच्चे हैं और यह मिटी का घर में बहुत दिन बाद देख रहा हूं गाओं के लावा कहीं पर आप लोग ने ब्रेक्फास्ट बड़ा करके आप बैठ चुके हैं और यह जो लोकेशन है यह मैं आपको बताता हूं क्या है यह सिमला का गोल्फ क्लब और आपको मैं यहां से नहीं जाना दिखाता हूं लोग यह बैठे हुए हैं और हम लोग ने यहां पर इतने सारे है यह सीन कुछ ऐसा है कि मैं आपको सिर्फ और सिर्फ दिखा सकता हूं कुछ बोल नहीं सकता हूं इस जगह के बारे में मैं बोलूंगा तो बहुत ही ज्यादा कम हो जाएगा इसलिए आप देख लो कि क्या है यह चीज उसके बाद फिर कमेंट करना कि कैसा लगा आपको इ एक लोडार के बीच में से जो लोडा ऋरे हैं वह कहना है नहीं है उसका देक है है मौसम बक पर आपको क्या हाला रिख एक तु मुझे लगए दिंग हम लोग यह पर कलाइज है ना गल्लु मनाल यह यह रोडगेया यह वाला और मंदी सब्जी मंदी जगह है वा वा अ मनाल वार दोन्दी दोन्द हो गया है बई नो थैद्ड modern निखाई नहीं दे रहा है ये पहाड़ हैं थंडी थंडी야 वाएं भी चल रहिए साथ में कि मलग अभी बादल के अपर उपर चल रहे हैं पूरा वाइट है पूरा बादाली है ये सामने ये पूरा बादली मादल है हर दो अब मालिया कि वह वारि सानी वाले रखता है किसे आगे पर रहे हैं जो इसा आगे पड़ा विसे और बादला घना होते जा रहा है यह दि उसने बादल ने लोग और उस्ते ही जा रहे है तो जी यह हमारा सिम्ला एरपोर्ट का रनवे देख लो आप अब यह कंस्ट्रक्शन हो रहा है कि मैं पूर कोई सीन है यह पर इंग सांसा एरपोर्ट है यह आपका सिम्ला राइवल और यह सारा रनवे रैम्प अगर है यह सीन है मस्त है यहां का भी एरपोर्ट का व्यू काफी अच्छा है आप देख लो बहुत ही मस्त लग रहा है यहां से एकदम पहाड के उपर है एरपोर्ट